एक बार इस तरीके से bhindi ki sabzi बनाकर देखिए, खाकर मज़ा आ जाएगा। बहुत ही टेस्टी बनती है और बनाना बहुत आसान। दोस्तों, ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें अपने घर पर और अगर वीडियो अच्छी लग जाए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। bhindi ki sabzi बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम के करीब फ्रेश भिंडी ले ली है। अच्छा, आप कैसे पहचानोगे कि भिंडी फ्रेश है या नहीं? जब भी आप भिंडी खरीदने जाएं तो उन्हें टेस्ट ज़रूर करें कि वो फ्रेश है या नहीं। ऐसे उठाकर देखें और इनका टेल पार्ट यानी कि पूंछ वाला हिस्सा थोड़ा सा ऐसे प्रेस करेंगे तो टूट जाए आसानी से। इसका मतलब ये फ्रेश है, ताज़ी भिंडियाँ हैं। आप इस तरीके की भिंडी ले लें। जो भिंडी आसानी से ना टूटे वो तो बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए, ना ही सब्ज़ी में ऐड करनी चाहिए। भिंडी को मार्केट से लाने के बाद इन्हें पानी में थोड़ी देर के लिए भिगा दें। उसके बाद इन्हें अच्छे से वॉश करें दो तीन पानी में एंड then cut करेंगे। तो इनका हेड पार्ट काट कर अलग कर देंगे और एक से डेढ़ इंच की लंबाई में इन्हें काट कर तैयार कर लेंगे। भिंडियों को आप अपनी मनपसंद टुकड़ों में काट सकते हैं, छोटे या बड़े। तो यहाँ पर भिंडी कट कर तैयार है और आइए अब नेक्स्ट प्रोसेस में इन्हें ले चलते हैं। भिंडी में तीन मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज ऐड करेंगे। इनका पेस्ट नहीं बनाना है, आपने बारीक चॉप करना है। आप इसे हैंड चॉपर के अंदर चॉप कर सकते हो। दो छोटे चम्मच के करीब बारीक कटे हुए लहसुन ऐड करने हैं। ये 10 से 12 कलियां लहसुन की हैं, इन्हें हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। आप इनका पेस्ट ले सकते हो यदि आपको पेस्ट पसंद है। अब इसके अंदर हम हरी मिर्च ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच, तीन हरी मिर्चों को बारीक काटा है, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे, चौथाई छोटी चम्मच तीखी लाल मिर्च ऐड कर लेंगे, चौथाई छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा और एक छोटी चम्मच भरकर चाट मसाला ऐड करेंगे। आप आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हो इसकी जगह पर। ये होममेड चाट मसाला है, इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट कीजिएगा। भिंडी का टेस्ट और टेक्सचर बढ़िया है, इसके लिए हम इसके अंदर दो चम्मच के करीब सरसों का तेल ऐड करेंगे। सरसों के तेल को गर्म कर लीजिएगा, उसके बाद ठंडा करके एंड then add करेंगे। अब इन सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स करेंगे अपने हाथों की मदद से। ये भिंडी की एकदम बेहतरीन रेसिपी है। यदि आपने इसे एक बार ट्राई कर लिया अपने घर पर तो इसे आप हमेशा इसी तरीके से बनाना पसंद करोगे। सभी भिंडियों पे मसाले अच्छे से लिपट चुके हैं और अब इन्हें थोड़ी देर के लिए साइड रखेंगे, सिर्फ पाँच मिनट के लिए। तब तक इनके मसाले इनके अंदर एब्जॉर्ब हो जाएंगे और हमारी मसाला भिंडी फ्राई बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अगर ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो दोस्तों लाइक करते चलिए, शेयर करते चलिए इस वीडियो को। भिंडी को रेस्ट करते हुए पाँच मिनट बीत चुके हैं, आइए इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो सिर्फ डेढ़ बड़े चम्मच सरसों का तेल गरम करेंगे एक नॉन स्टिक कढ़ाई के अंदर। उसके बाद इसके अंदर तड़के में पंच फोड़न मसाला ऐड करेंगे। पंच फोड़न में पांच मसाले सौंफ, राई, कलौंजी, मेथी और अजवाइन ऐड है। इन्हें चटकने देंगे और हल्का सा सुनहरा गोल्डन कलर आने देंगे। उसके बाद ये भिंडी ऐड कर देंगे मसालों के साथ।
आँच को इस टाइम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पे हमें इसे सिर्फ और सिर्फ दो मिनट के लिए फ्राई करना है, क्योंकि हमें भिंडी के अंदर जो लस होती है उसे ख़त्म करना है। हाई फ्लेम पे फ्राई कर देंगे तो इसकी लस ख़त्म हो जाएगी। साथ ही में हमने खट्टा चटपटा चाट मसाला ऐड किया है, तो खटाई से भी भिंडी की लस ख़त्म होती है। यदि आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप नींबू ऐड कर सकते हो। अब चूल्हे की आँच को मीडियम टू लो कर देंगे और ढककर पका लेंगे। तीन से चार मिनट के बाद वापस से चेक करेंगे तो भिंडी अच्छे से कुक होने लग गई है। इनका कलर देखिए कितना वाइब्रेंट ग्रीन आ रहा है। तो इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, बस थोड़ी थोड़ी देर पे इसे चेक करते रहना है, चलाते रहना है, ताकि मसाले चारों तरफ से इवनली कुक हो सकें। जो इसके अंदर प्याज लहसुन वगैरह ऐड है, ये हमें बस अच्छे से भूनना है। इस रेसिपी की खास बात यह है कि जब तक ये मसाले भुनेंगे तब तक हमारी भिंडी भी कुक हो जाएगी। अब चूल्हे की आंच को बिल्कुल कम कर देंगे और चार से पाँच मिनट के लिए इन्हें कुक होने देंगे। पाँच मिनट बीत चुके हैं और भिंडी का आप टेक्सचर और कलर देख सकते हैं, मसाले एकदम गोल्डन हो चुके हैं। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है और भिंडी का कलर बहुत अच्छा आया है। आप देख सकते हैं इनका कलर और टेक्सचर, मसाले और प्याज अच्छे से भुन चुके हैं और भिंडी भी हमारी कुक हो चुकी है। भिंडी को आप ऐसे तोड़कर देख सकते हैं प्रेस करके, या फिर किसी फोक की मदद से ऐसे तोड़कर देखेंगे तो ये सॉफ्ट हो गई है और आसानी से टूट रही है। अब हमें लास्ट में क्या करना है, आँच को तेज़ कर देना है और हाई फ्लेम पे एक से डेढ़ मिनट के लिए भिंडी को फ्राई कर लेना है, ताकि इनके अंदर जो भी मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और भिंडी में एक बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर डेवलप हो। लीजिए तैयार है एकदम सर्व करने के लिए गर्मा गर्म चटपटी मसाला भिंडी फ्राई। बिना किसी तामझाम के सिर्फ 10 से 12 मिनट में ये सब्ज़ी रेडी हो जाती है। एकदम झटपट बन जाने वाली रेसिपी है, तो इसे सुबह के भागदौड़ में लंच बॉक्स में बना कर पैक करके दे सकते हैं। आप इसे साइड डिश में लंच डिनर ऐसे सर्व कर सकते हैं। आप इन्हें पूड़ी पराठों के साथ भी सर्व कर सकते हैं। यदि आपको सीज़न की और भी सब्जियों की रेसिपी चाहिए, जैसे कि लोबिया फ्राई, तोरी, घिया, करेला या फिर टिंडा या फिर भरवा करेला या बैंगन, तो फिर कमेंट कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में येस लिखिएगा, हम आपके साथ ये सभी सब्जियों की रेसिपीज़ शेयर कर देंगे। और यदि किसी भी तरह का अचार बनाना चाहते हैं, मैंगो सीज़न है तो मैंगो का अचार बना सकते हैं, कमेंट कीजिएगा। दोस्तों ये रेसिपी अगर अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching, have a great day.